नमस्कार, मैं दीपक स्वागत करता हूं आपका GYAN LEARNERS पर। स्टूडेंट, इस वीडियो में देखेंगे आप क्लास 10 maths का जो आपका चैप्टर नंबर 12 चल रहा है और उसमें हम कर रहे थे एक्सरसाइज 12.3। ठीक है स्टूडेंट, क्वेश्चन नंबर 11 तक मैं आपको कंप्लीट बता चुका हूं। आज हम करते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 12। तो देखिएगा एनसीईआरटी बुक से मैंने क्वेश्चन लिखा हुआ है और ये जो डायग्राम है, जो पिक्चर है, वो भी ऑलरेडी बना रखी है। ठीक है, तो पढ़ते हैं क्वेश्चन। इन फिगर 12.30, एनसीईआरटी जो बुक है उसमें ये फिगर का नंबर है 12.30। ठीक है, ये वाला फिगर है वो। O A C B is a quadrant. देखिए ओ ए सी बी क्या है स्टूडेंट? क्वाड्रेंट है। क्वाड्रेंट किसे बोलते हैं? क्वाड्रेंट होता है स्टूडेंट जो सर्कल होता है उसका 1/4 पार्ट क्या कहलाता है? क्वाड्रेंट कहलाता है। ठीक है, आई बात समझ में। जैसे ये सर्कल है, देखिए ये क्या है? सर्कल है। ठीक है, और इसकी अगर मैं दो डायमीटर खींच दूं परपेंडिकुलर, कैसे परपेंडिकुलर, तो इसका जो एक पार्ट कहलाता है, कोई भी एक पार्ट, वो क्या कहलाता है इसका? क्वाड्रेंट। और क्या होता है ये? 1/4, यानी कि सर्कल का फोर्थ पार्ट है, सीधी सी बात है। ठीक है, तो दैट इज 1/4 है ना। तो ओ ए सी बी क्या है student? O A C B is a quadrant of a circle, circle का क्वाड्रेंट है विथ सेंटर ओ। देखिए सेंटर कितना है इसका? ओ है। बात क्लियर है। एंड रेडियस कितनी देखिए स्टूडेंट? 3.5 सेंटीमीटर। ठीक है, रेडियस भी दे रखी है। डन बात। तो आपने क्या करना है स्टूडेंट, एक लाइन यहां खींच दे और उतनी ही लाइन ऊपर की तरफ खींच दे। आपने कंपास की नोक यहां रखनी है और इस तरह से आपने इसको खींच देना है। ठीक है, दिस इज योर क्वाड्रेंट। ठीक है स्टूडेंट, कोई दिक्कत नहीं है। दैट मीन्स ओ बी बी इसकी रेडियस हो जाएगी। ये ओ बी बी कितना हो जाएगा? 3.5 सेंटीमीटर, यहां से लेकर यहां तक, दिस इज आल्सो रेडियस। और ओ ए बी क्या हो जाएगी? इसकी रेडियस हो जाएगी। ओ ए बी इसकी रेडियस हो जाएगी, दैट इज आल्सो 3.5 सेंटीमीटर। ठीक है स्टूडेंट, कोई दिक्कत नहीं है। तो मैंने कहा रेडियस दे रखी है 3.5 सेंटीमीटर। फिर है if O D equal to 2 centimetre, O D यानी कि ओ से लेकर डी तक, ये वाला है 2 सेंटीमीटर, ओ डी ये वाला, ठीक है 2 सेंटीमीटर है। Find the area of the quadrant O A C B. तो ओ ए सी बी का एरिया निकालना है। और सेकंड पार्ट है शेडेड रीजन। शेडेड किसे क्या हुआ स्टूडेंट? शेडेड करा हुआ है इसे। आपकी जो एनसीईआरटी बुक है आप देख सकते हैं उसमें कि ये वाला रीजन क्या करा हुआ है, शेडेड करा। तो इसका भी आपको एरिया निकालना है। ठीक है स्टूडेंट, तो बहुत आसानी से इसका एरिया हम निकाल लेंगे। डन। कैसे निकालेंगे? इस पूरे क्वाड्रेंट के एरिया में से ट्रायंगल का एरिया क्या कर देंगे? माइनस कर देंगे, तो सेकंड पार्ट भी आ जाएगा। ठीक है, तो पहला पार्ट देखते हैं क्वाड्रेंट। ठीक है स्टूडेंट, फर्स्ट पार्ट है area of the area of the quadrant. तो एरिया ऑफ द क्वाड्रेंट के लिए आपको फॉर्मूला मैंने कहा पता है, पहले रेडियस लिख लेते हैं। रेडियस कितनी है क्वाड्रेंट की? 3.5 सेंटीमीटर। ठीक है, इसमें ओ बी और ओ ए दोनों क्या है? रेडियस है। अगर मैं बात करूं radius, radius of quadrant, radius of quadrant, that means यहां पर अगर मैं बोलूं आपको एरिया ऑफ क्वाड्रेंट, Radius of quadrant R equal to, मैंने कहा ओ ए और ओ बी दोनों ही होंगे, ओ ए भी होगा और ओ बी भी होगा, दैट इज 3.5 सेंटीमीटर, ठीक है। तो रेडियस स्टूडेंट ये होगा 3.5 सेंटीमीटर, डन। तो अब आप एरिया ऑफ क्वाड्रेंट निकाल सकते हैं आराम से। क्या निकाल सकते हैं? Area of the quadrant, area of the quadrant. Quadrant का नाम क्या है स्टूडेंट, आप देख सकते हैं ओ ए सी बी, ठीक है, ओ ए सी बी। तो क्या होता है, मैंने कहा एरिया वन अपॉन फोर्थ होता है। किसका one upon fourth? Area of, area of the circle, ठीक है। जो सर्कल का एरिया होता है उसका वन फोर्थ होता है। अब सर्कल का एरिया क्या होता है स्टूडेंट, पाई आर स्क्वायर, ठीक है। आर का वैल्यू ये है, थोड़ा इसको मॉडिफाई कर लेते हैं स्टूडेंट, कैसे, पॉइंट का नीचे जीरो बढ़ा देंगे अपोजिट में, यानी कि डिनोमिनेटर में इसको कट कर लेंगे, फाइव सेवन जा और फाइव टू जा, यानी कि सेवन अपॉन टू। तो दैट मीन्स आप थ्री पॉइंट फाइव की जगह क्या रखेंगे, थ्री पॉइंट फाइव की जगह सेवन अपॉन टू रखें तो आपकी जो कैलकुलेशन है वो ज्यादा इजी हो जाएगी। देखिए कैसे होगी इजी, वन अपॉन फोर पाई का वैल्यू रखेंगे ट्वेंटी टू अपॉन सेवन और आर रेडियस ही है सेवन अपॉन टू स्क्वायर, आप चाहें तो दो बार लिख दें ऐसे या स्क्वायर कर दें। मैं ऐसे इसलिए लिखता हूं ताकि कट फट करने में थोड़ा आसानी हो जाए, ठीक है। कट गया सेवन सेवन टू से ये भी कट गया टू इलेवन जा, तो इलेवन सेवन जा इलेवन इंटू सेवन बचा, नीचे के बचा फोर इंटू टू बचा, ठीक है स्टूडेंट। इलेवन सेवन जा सेवेंटी सेवन और फोर टू जा एट सेंटीमीटर स्क्वायर। ये हो गया आपका area of the quadrant, done. बात कोई दिक्कत नहीं, पहला पार्ट आपका आसानी से हो गया। आगे है second part area of the shaded region, ठीक है। तो सेकंड पार्ट भी निकाल लेते हैं स्टूडेंट, आराम से हम लिखेंगे area of the shaded region, जो शेडेड रीजन है इसका एरिया क्या होगा। तो इसके लिए मैंने कहा पूरा जो क्वाड्रेंट है इस क्वाड्रेंट में इस ट्रायंगल का एरिया क्या कर दो, माइनस कर दो, ठीक है। तो क्या करेंगे, area of the quadrant, area of the quadrant, quadrant का नाम आप लिख सकते हैं ओ ए सी बी, और माइनस कर देंगे इसमें से क्या, area of the triangle, the triangle, triangle का नाम क्या है, ओ बी डी, ये वाला, ठीक है, ओ बी डी, ठीक है, इसको माइनस कर देंगे। तो area of the quadrant, quadrant का एरिया तो अभी आपने निकाल दिया कितना, सेवेंटी सेवन अपॉन एट निकाल दिया, ठीक है स्टूडेंट। रख दे सीधा minus area of the triangle O B D, triangle का एरिया क्या होता है one upon two base, base क्या है इसमें, देखिए ये आपको पता है नाइंटी डिग्री होगा हंड्रेड परसेंट, तो बेस क्या है इसमें ओ बी, और ट्रायंगल का जो एल्टीट्यूड है जिसे हम परपेंडिकुलर हाइट बोलते हैं वो ये है, तो बेस इंटू हाइट, कौन सी हाइट, परपेंडिकुलर हाइट, ठीक है, दैट इज एल्टीट्यूड। तो बेस इंटू हाइट, तो बेस कितना है स्टूडेंट ओ बी, इंटू हाइट कितना है स्टूडेंट ओ डी, ठीक है, ओ डी, बस ये तो आपका ऑलरेडी चल ही रहा है। माइनस का one upon two O B, O B कितना देखिए थ्री पॉइंट फाइव, और थ्री पॉइंट फाइव की को मैंने कहा क्या लिखे आप इजी करने के लिए सेवन अपॉन टू, ये जो थ्री पॉइंट फाइव है ना इसको इजी करने के लिए आप सेवन अपॉन टू लिखें, ठीक है। तो ये आपका सेवन अपॉन टू आ गया इंटू ओ डी, ओ डी तो आपको दिख ही रहा है कितना है टू सेंटीमीटर, टू सेंटीमीटर रख दिया। यहाँ पर एक टू से एक टू क्या हो गया स्टूडेंट, कैंसिल हो गया, बच गया आपका सेवेंटी सेवन अपॉन एट माइनस का सेवन अपॉन टू, एलसीएम क्या आ रहा है स्टूडेंट आपका एट आ रहा है इन दोनों का, ठीक है। यहाँ बचा सेवेंटी सेवन, यहाँ टू फोर जा फोर सेवन जा ट्वेंटी एट, माइनस कर लेंगे तो यहाँ सेवनटीन में से एट गया, क्या बचेगा नाइन, सिक्स में से टू गया बचा यहाँ पे four, forty nine upon eight centimetre square. ये हो गया आपका क्या, area of the shaded region. तो आई होप आपको ये क्वेश्चन बिल्कुल समझ में आ गया होगा, बहुत आसान क्वेश्चन है, कॉपी पेन आप जरूर निकालते रहे, निकाले, ठीक है, तभी आपको बिल्कुल समझ में आएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की और। चलिए तो क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन, ठीक है स्टूडेंट। देखिए इन फिगर 12.31, ठीक है, आपको एनसीईआरटी बुक में मैंने कहा ये नंबर पड़ा हुआ है इस फिगर का, ठीक है, ये मैंने ऑलरेडी क्वेश्चन लिखा हुआ है, डायग्राम भी बना रखा है, ठीक। तो in figure 12.31 square A O A O A B C, O A B C दिख रहा होगा, ये क्या है, मैंने कहा स्क्वायर है, क्या ये स्क्वायर, दैट मीन्स इसकी ऑल साइड क्या होंगी, इक्वल होंगी, ठीक है। Square O A B C is inscribe, inscribe मतलब होता है स्टूडेंट अंतर्गत, यानी कि अंदर है, किसके अंदर है, इन अ क्वाड्रेंट, क्वाड्रेंट के अंदर है। क्वाड्रेंट का नाम क्या है, O P B Q, O P B Q. Quadrant अभी मैंने पिछले क्वेश्चन में बताया, क्वाड्रेंट क्या होता है, वन फोर्थ पार्ट होता है किसका, सर्कल का, ठीक है, आई बात समझ में। तो ये क्वाड्रेंट के अंदर क्या बना हुआ आपका, एक स्क्वायर बना हुआ है, डन। तो आपने एक लाइन, जितनी ये लाइन है उतनी लाइन ये खींचे, क्योंकि ये क्या कहलाती है, क्वाड्रेंट की रेडियस, और ये भी क्या कहलाती है, क्वाड्रेंट की रेडियस, ठीक है। आप फिर क्या करेंगे, कंपास की नोक यहां रखेंगे और इस तरह से इसको ड्रॉ कर देंगे, ठीक है। ये बन जाएगा आपका क्वाड्रेंट, और ये आपका अंदर क्या बन जाएगा, स्क्वायर बन जाएगा, ठीक है स्टूडेंट। तो आई होप आप ये चीजें समझते होंगे, ठीक है। If O A equal twenty, O A कितना है स्टूडेंट, ट्वेंटी, दैट मीन्स ये आपको साइड मिल गई। क्या मिल गया स्टूडेंट, आपको साइड मिल गई, किसकी साइड, स्क्वायर की साइड है ना, स्क्वायर की जो साइड है, साइड ऑफ स्क्वायर, तो स्क्वायर की साइड कितनी हो गई, O A equal to twenty centimetre. और न केवल ओ ए बल्कि ए बी भी कितनी होगी, ट्वेंटी होगी, ए बी भी कितनी होगी, ट्वेंटी ही होगी, क्योंकि ओ ए ए बी सब बराबर ही होगा, क्योंकि this is all side of the square. आगे पढ़ते हैं, find the area of the shaded region. अब शेडेड किसे किया हुआ है स्टूडेंट, आप एनसीईआरटी बुक देखेंगे तो ये वाला जो पोर्शन है, ये वाला पोर्शन क्या किया हुआ है, शेड करा हुआ है, ठीक है, ये वाला और ये वाला पोर्शन, तो इसका एरिया मांग रहा, तो बहुत आसानी से निकाल देंगे स्टूडेंट। इसका एरिया हम कैसे निकालेंगे, देखिए ये पूरा क्या आपका क्वाड्रेंट है, क्वाड्रेंट में से क्या माइनस कर देंगे, स्क्वायर माइनस कर देंगे, ठीक है स्टूडेंट। क्या बोला मैंने कि area of the shaded region, ठीक है, हम निकाल लें यहाँ पे area of the shaded region, जो शेडेड रीजन है उसका एरिया निकाल लेंगे। कैसे निकालेंगे, मैंने कहा एरिया ऑफ द क्वाड्रेंट और area of the quadrant, quadrant का नाम क्या है, आप नाम लिख सकते हैं ओ पी बी क्यू, ठीक है student, O P B Q, और माइनस कर देंगे इसमें से क्या, area of the square. Square का नाम भी आप बोल सकते हैं, स्क्वायर ये है ओ ए बी सी, क्या स्टूडेंट, ओ ए बी सी, इसको आप क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे, ठीक है। सिंपल सी बात है, क्वाड्रेंट के एरिया में से स्क्वायर का एरिया माइनस कर दो, आपका शेडेड रीजन का एरिया आ जाएगा। अब देखिए क्वाड्रेंट का एरिया भी पीछे आपको बताया कि क्या होता है, one upon fourth into area of the circle, circle का area pi r square minus area of the square क्या होता है, साइड इंटू साइड, यानी कि साइड का स्क्वायर भी आप लिख सकते हैं, ठीक है, ये होता है। तो साइड तो मुझे पता है स्टूडेंट, जो स्क्वायर है उसकी साइड तो पता है कितनी है, ट्वेंटी है, this is twenty, this is also twenty, लेकिन क्या पता नहीं है, पता तो नहीं है, रेडियस नहीं पता। देखिए क्वेश्चन पढ़िए, कहीं भी आपको रेडियस नहीं दे रखी, किसकी, क्वाड्रेंट की रेडियस नहीं पता। डन। तो रेडियस कैसे निकालें, क्वेश्चन ये, ठीक है। तो देखिए रेडियस के लिए आपको पता है ये पता होना चाहिए, लेकिन ये भी नहीं मालूम और ये भी नहीं मालूम ये, लेकिन हमको पता है कि अगर मैं इसको मिला दूं, इसकी डायगोनल को, स्क्वायर की डायगोनल को अगर मैं मिला दूं तो ये भी किसका काम करेगा, रेडियस का ही काम करेगा। किसके लिए, क्वाड्रेंट के लिए। देखिए क्वाड्रेंट मतलब कंपास की नोक यहां रखेंगे और पेंसिल की नोक यहां, तो इस तरह से ये देखिए, ये देखो टच करके जा रहा ना, दैट मीन्स ये जहां जहां आपका ये इस तरह से जाएगा, ये सब क्या कहलाएगी, इसकी रेडियस। तो दिस इज ऑल्सो रेडियस। तो स्टूडेंट आपको पता है स्क्वायर का ईच जो कॉर्नर होता है वो कितना डिग्री का होता है, नाइंटी डिग्री होता है। दैट मीन्स ये क्या बन गया आपका, राइट ट्रायंगल बन गया, ठीक है। तो इसमें हम पाइथागोरस थ्योरम से रेडियस निकाल लेंगे, ठीक है। तो देखिए क्या बोल रहा हूं मैं, इन राइट ट्रायंगल, ठीक है। सबसे पहले हमने क्या लिखना है, ज्वाइन करना, हमने हमने किया ज्वाइन, ठीक है। ज्वाइन किसको कीजिए, मैंने कहा ज्वाइंट ओ बी, ओ बी को क्या कर लो, ज्वाइन कर लो। अब आ जाओ in right triangle, right triangle का नाम क्या है, O A B, O A B क्या लिखेंगे यहाँ पे, बाई पाइथागोरस थ्योरम, शॉर्ट में लिख दिया स्टूडेंट पीजीटी, ठीक है, पाइथागोरस थ्योरम। इसमें पाइथागोरस थ्योरम में क्या लिखेंगे, आपको पता है क्या होता है, हाइपोटेनस का स्क्वायर इक्वल टू परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर। हाइपोटेनस कौन है, ओ बी, कौन है स्टूडेंट, ओ बी का स्क्वायर इक्वल टू परपेंडिकुलर क्या है, देखिए परपेंडिकुलर है ए बी, क्या है स्टूडेंट, ए बी का स्क्वायर प्लस बेस क्या है, ओ ए, प्लस बेस क्या है, ओ ए, ठीक है। तो ए बी, ए बी कितना है, मैंने कहा वही है, क्योंकि ये भी स्क्वायर की साइड है, ठीक है, side of the square, this is side, तो ये बीस है तो ये भी बीस होगा, ये भी ट्वेंटी, ये भी ट्वेंटी, सभी ट्वेंटी होंगे, ठीक है। तो ये ट्वेंटी यहाँ पे रख दो ट्वेंटी, ए बी ट्वेंटी होगा और ओ ए बी कितना होगा, ट्वेंटी होगा। देखिए ओ बी क्या है आपकी एक तरह की रेडियस है, आप चाहें तो रेडियस आर लिख दे, कोई दिक्कत नहीं। स्क्वायर, स्क्वायर ट्वेंटी का स्क्वायर फोर हंड्रेड, ये भी हो गया फोर हंड्रेड, इनको आप एट हंड्रेड कर सकते हैं, लेकिन मैं लिख रहा हूँ फोर हंड्रेड इंटू टू, ठीक है। स्क्वायर करके लगा देंगे आप, स्क्वायर रूट लगा देंगे फोर हंड्रेड इंटू टू, और टू का बाहर, फोर हंड्रेड का बाहर क्या जाएगा ट्वेंटी, क्योंकि अभी बताया ट्वेंटी का स्क्वायर फोर हंड्रेड है।
दैट मीन्स 400 का स्क्वायर रूट 20 होगा, अंडर रूट के अंदर कौन रहेगा, रूट टू, तो ये होगा रेडियस। ठीक है स्टूडेंट, समझ में आया मैंने 400, 400, 800 क्यों नहीं किया? कर सकते हैं आप 800, कोई समस्या नहीं है, लेकिन बाद में फिर आपको बाहर निकालना पड़ेगा, स्क्वायर रूट से बाहर करना पड़ेगा अंडर रूट से। ठीक है, तो मैंने इसको सुविधा के लिए अपनी कन्वीनियंस के लिए लिख दिया 400 इंटू टू। क्यों? क्योंकि 400 का सीधा बाहर क्या आ जाएगा 20, तो 400 इंटू टू कितना होता है, 800 होता है, तो 400 का डायरेक्ट क्या आ जाएगा बाहर 20, अंदर बचेगा रूट टू, तो ये होगा इसकी रेडियस। क्या होगा स्टूडेंट, रेडियस किसकी, जो क्वाड्रेंट है, ये हो जाएगी आपकी रेडियस। लिख देते हैं यहाँ पे साफ साफ, radius of the quadrant, quadrant की रेडियस कितनी हो गई, that is R equal to twenty root two centimetre. तो अब आ जाएगा आपका area of the shaded region. कैसे आएगा, area of the quadrant, quadrant के एरिया में से स्क्वायर का एरिया क्या कर दो, माइनस कर दो। अब तो आपको सब कुछ पता है, वन अपॉन फोर पाई का वैल्यू गिवन है स्टूडेंट, देखिए यहाँ पर 3.14 क्वेश्चन में गिवन है, तो आप 22 अपॉन सेवन ना रखें। ठीक है, 3.14 इंटू आर, आर कितना है स्टूडेंट, ये निकाला ट्वेंटी रूट टू। स्क्वायर आप चाहें तो स्क्वायर इस तरह से कर सकते हैं, माइनस साइड, साइड कितनी है मैंने कहा साइड स्क्वायर की 20 दे रखी है, दिस इज 20, तो 20 का स्क्वायर कर दो या 20 इंटू ट्वेंटी लिख दो, आपकी जैसी मर्जी। ठीक है, देखिए स्टूडेंट वन अपॉन फोर three point one four, twenty का स्क्वायर कितना होता है फोर हंड्रेड इंटू रूट टू का स्क्वायर टू, क्योंकि स्क्वायर से रूट कैंसिल, माइनस ट्वेंटी का स्क्वायर फोर हंड्रेड, फोर से कर जाएगा स्टूडेंट कितना आ जाएगा हंड्रेड आ जाएगा, कितना हंड्रेड। यहाँ पे स्टूडेंट इसकी इंटू कर दें इससे, तो पॉइंट के बाद दो डिजिट है, यहाँ भी दो जीरो है। ठीक है, तो दो जीरो इस पॉइंट को पीछे कर देंगे, यानी कि थ्री वन फोर हो जाएगा इंटू करके, माइन इंटू टू और माइनस फोर हंड्रेड, इनकी इंटू कर लेंगे, टू फोर जा एट, टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स, और माइनस करेंगे फोर हंड्रेड, तो फाइनल आपका आंसर आ गया एट, टू माइनस जीरो टू और two twenty eight centimetre square. ये हो जाएगा स्टूडेंट क्या आपका area of the shaded region. ठीक है, आई होप आपको ये क्वेश्चन बिल्कुल बेहतरीन तरीके से समझ में आ गया होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो चलिए क्वेश्चन नंबर 14 देखते हैं स्टूडेंट। देखिए A B and C D are respectively arcs of two concentric circle. ठीक है, एक ए बी है एंड सी डी है। देखिए ये ए बी है, दिख रहा होगा आपको ए बी, और दूसरा क्या बोला सी डी, इनको क्या बोल रहा हूं आर्क बोल रहा है, क्या बोल रहा आर्क। ठीक है, आर्क यानी कि जो सर्कल होता है या जो कर्व होता है उसका एक पार्ट होता है। ठीक है, तो A B and C D दिख रहा होगा, A B and C D are arc respectively are sorry A B and C D are respectively arcs of two concentric circle. अब कॉन्सेंट्रिक सर्कल किन्हें बोलते हैं, ऐसे सर्कल जिनका सेंटर एक ही हो। ठीक है, तो concentric circle of radii, radii कैसा वर्ड है, प्लूरल वर्ड है, यानी कि अगर सिंगुलर होगा तो रेडियस होगा, और व्हेन टू और मोर रेडियस एक साथ बोलना चाहें तो रेडियाई पढ़ेंगे। ठीक है, तो रेडियाई एक की 21 सेंटीमीटर, एक की 7, यानी कि इस वाले आर की जो रेडियस है देखिए, ये वाली रेडियस है देखिए, ये वाली क्या है इसकी पूरी रेडियस है, कितनी है ये 21।
इधर से बोल लो चाहे इधर से बोल लो, 21 सेंटीमीटर। और दूसरे की कितनी बोला उसने, एंड दूसरे की कितनी बोला उसने, 7 सेंटीमीटर, यानी कि ये जो छोटा वाला आर्क है उसकी रेडियस कितनी है, 7, ये भी 7 होगी, ये भी 7 होगी, ठीक है स्टूडेंट। एंड सेंटर क्या है इनका, ओ है, दिख रहा होगा आपको, डन। तो A B and C D क्या आर्क है, किसकी, ऑफ टू कॉन्सेंट्रिक सर्कल। देखिए ये होता है कॉन्सेंट्रिक सर्कल। देखिए मैंने एक कंपास लिया और एक सर्कल ये ड्रॉ किया, ठीक है। इस तरह से मैंने क्या किया, सर्कल को ड्रॉ किया। यहां पर मैंने कंपास की नोक रखी और ये मैंने सर्कल को ड्रॉ कर दिया। आई होप आप कर लेंगे ड्रॉ इस तरह से, ठीक है। उसी को सेंटर मानते हुए एक और सर्कल मैंने ड्रॉ कर दिया इस तरह से। तो इन दोनों सर्कल को कैसे सर्कल बोलेंगे हम, कॉन्सेंट्रिक सर्कल। कॉन्सेंट्रिक यानी कि इनका जो सेंटर है वो एक ही है, दैट इज ओ। डन बात। अब देखिए स्टूडेंट ये आर्क कैसे हुए, इस तरह से इस रेडियस को मिलाया, इधर से भी इस रेडियस को मिला दिया हमने, डन। आई बात समझ में। तो ये हो गया आपका आर्क ए बी बड़ा वाला और ये आर्क हो गया सी डी छोटा वाला, डन बात। यहां तक आ गया समझ में। तो ए बी और सी डी क्या आर्क है, मैंने यानी कि सर्कल का पीछे वाला बाकी का पोर्शन उसने हटा दिया, केवल इतना इतना पोर्शन दे दिया आपको, डन। बात क्लियर स्टूडेंट, यहां तक भी आ गया होगा समझ में। If angle A O B दिख रहा होगा आपको, angle A O B, A O B ये वाला एंगल कितना डिग्री स्टूडेंट, 30 डिग्री है। Find the area of the shaded region. Shaded किसे किया हुआ है, इस वाले पार्ट को उसने क्या किया हुआ है, शेडेड किया हुआ है स्टूडेंट। तो इस वाला जो रीजन है ये शेडेड रीजन, इसका एरिया की डिमांड कर रहा है, इसको बता रहा है कि बताइए ये कितना होगा, ठीक है स्टूडेंट, इस वाले को मांग रहा है। तो बहुत आसानी से ये निकल जाएगा। तो मैंने कहा A B and C D क्या है, आर्क है। क्या ये आर्क है, किसके हैं आर्क, टू कॉन्सेंट्रिक सर्कल, यानी कि इनका सेंटर एक ही है, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया। ऑफ रेडियाई कितनी है, 21 एंड 7, तो एक की 21 है, एक की 7 सेंटीमीटर है। सेंटर क्या इनका ओ है। एंगल ए ओ बी कितना है, 30 डिग्री ये वाला। Find the area of this shaded region. तो बहुत आसान है स्टूडेंट, आपको पता होना चाहिए कि जो सर्कल होता है स्टूडेंट क्या होता है, सर्कल, ठीक है। सर्कल से अगर मैं दो रेडियस को मिलाऊं और एक आर्क, दो रेडियस और एक आर्क क्या बनाती है, सेक्टर बनाती है। क्या है, सेक्टर। तो एक तरह से स्टूडेंट ये सेक्टर हो गया जो कि मैंने आपको एक्सरसाइज 12.2 में पढ़ा रखा है, ठीक है। तो ये सेक्टर है, इस सेक्टर में से बड़े वाले सेक्टर में से छोटा वाला सेक्टर क्या कर दो, माइनस कर दो, ठीक है। तो बाकी आ जाएगा आपका area of the shaded region. क्या बोल रहा हूं मैं, मैंने कहा आपको चाहिए अगर area of the shaded region, आपको शेडेड रीजन का एरिया चाहिए भाई, शेडेड रीजन। तो इसके लिए क्या करें, मैंने कहा इसके लिए आप क्या करें, area of the sector, area of the sector, sector कौन सा वाला, बड़ा वाला, A O B, area of the sector A O B, इसमें से माइनस कर दें किसको, area of the sector, area of the sector कौन सा वाला, छोटा वाला, C O D, C O D, इसको क्या कर दें, माइनस कर दें, ठीक है स्टूडेंट। अब ध्यान दीजिए बड़ा वाला जो सेक्टर है ना उसकी रेडियस कितनी बोला, 21, तो इसको मैं आर वन नाम दे देता हूं, दैट मीन्स फर्स्ट आर्क है ना, और इस दूसरे वाले रेडियस को देता हूं रेडियस नंबर 2, 7 सेंटीमीटर, और इनके बीच का यानी कि इस वाले आर्क के लिए भी ये एंगल है और इस वाले आर्क के लिए भी ये एंगल की तरह ट्रीट होगा, दैट मीन्स थीटा ये 30 डिग्री, ठीक है स्टूडेंट। बात आई समझ में।
तो इसकी रेडियस है आर वन, इसकी रेडियस है are to, ये हमने इनको नाम दे दिया। तो area of the shaded region, इस शेडेड रीजन का एरिया निकालने के लिए बड़ा वाला सेक्टर में से छोटा वाला सेक्टर क्या कर देंगे, माइनस। तो सेक्टर का एरिया क्या होता है स्टूडेंट, अगर मैं बोलूं theta upon three sixty into pi r square minus, ये भी एरिया ऑफ द सेक्टर है, इसका भी वो होगा theta upon three sixty into pi r square. लेकिन ध्यान दीजिए सेक्टर कौन सा, A O B, A O B, तो इसकी रेडियस क्या कर रखी है आर वन, यानी कि ट्वेंटी वन, इसको आर वन नाम दे दो। और जो सेक्टर है दूसरा वाला C O D, C O D, इसकी रेडियस सेवन है और सेवन को क्या नाम दिया are to, तो यहाँ पे are to कर लो, ठीक है। अब वैल्यू रखने से पहले ऐसा करो स्टूडेंट, थोड़ा इजी करने के लिए आपको दिख रहा होगा theta upon three sixty, theta upon three sixty और पाई दोनों में क्या है, कॉमन है, तो इसको पहले बाहर निकाल दो, थोड़ा आपकी कैलकुलेशन ऐसे में आसान हो जाएगी। अंदर क्या बचा, ये कॉमन है, ये कॉमन है, अंदर बचा आर वन का स्क्वायर माइनस are to का स्क्वायर, ठीक है स्टूडेंट, बात क्लियर है। अब थीटा का वैल्यू क्या हो गया थर्टी, थर्टी रख दो अपॉन थ्री सिक्सटी इंटू पाई का value twenty two upon seven, done. R one, R one कितना है ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन का स्क्वायर माइनस are to कितना देखिए सेवन, सेवन का स्क्वायर, इसको जीरो से जीरो कट गया, थ्री वन जा थ्री टू जा, बात क्लियर है, थ्री सिक्स थ्री ये टू से कट जाएगा, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू इलेवन जा, तो ऊपर आ गया इलेवन, नीचे आ गया सिक्स सेवन जा कर दो या सिक्स इंटू सेवन लिख दो, कोई दिक्कत नहीं है। अंदर क्या बचा ट्वेंटी वन का स्क्वायर होता है four four one minus seven का स्क्वायर होता है फोर्टी नाइन। आप क्या करेंगे eleven upon six into seven, मैं इंटू नहीं कर रहा हूं क्योंकि मुझे पता है जब ये इसको सेपरेट करूंगा तो इलेवन माइनस नाइन टू, यहाँ बचा थर्टीन माइनस फोर नाइन, यहाँ बचा थ्री, थ्री नाइनटी टू, अब सेवन से देखो कट जाएगा, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव और सेवन सिक्स जा फोर्टी टू, फिर टू से कट कर दो, टू थ्री जा और टू टू जा फोर, टू एट जा सिक्सटीन, इस तरह से आप इसको कट कर देंगे टू से भी, है ना। तो इलेवन इंटू ट्वेंटी एट बचा ऊपर, इलेवन इंटू ट्वेंटी एट और नीचे बचा थ्री, तो इलेवन एट जा eighty eight carry eight, eleven two जा ट्वेंटी टू और एट हो गया thirty upon three centimetre square. तो इस तरह से आप इसका एरिया निकाल देंगे शेडेड रीजन का। क्या करेंगे, बड़े वाले सेक्टर में से छोटे वाले सेक्टर का एरिया क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे। इस तरह से बहुत आसानी से ये क्वेश्चन आपका सॉल्व हो जाएगा स्टूडेंट, ठीक है। तो I hope आपको वीडियो पसंद आ रही है, तो पसंद आ रही है तो प्लीज चैनल को जरूर Subscribe करें और शेयर और लाइक करना मत भूलिएगा। Thank you so much for watching this video.